नमस्कार मित्रों, आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं जिसमें हमेशा ही लोगों को कंफ्यूजन होता है। Nil rated supply, exempt supply, zero rated supply, non GST supply. ये सुनने में तो एक जैसा लगता है, इसका एक्चुअली Accounting इफेक्ट भी सेम ही होता है। ये चारों में एक सिमिलैरिटी है। सिमिलैरिटी क्या है कि ये चारों में GST का अमाउंट जीरो होता है। तो अगर इसमें सिमिलैरिटी है, चारों में GST का अमाउंट जीरो होता है, तो फिर इसको अलग-अलग बोलने की जरूरत क्या है? तो क्या ये चारों का मतलब एक ही है? Nil Rated मतलब ही Zero Rated मतलब ही Exempt मतलब ही Non GST? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये चारों में सिमिलैरिटी ज़रूर है, लेकिन इसमें डिफरेंस भी है, और इसमें डिफरेंस क्या है ये हम आज जानेंगे। ये कंफ्यूजन, ये संदेह आज के इस वीडियो के बाद आपके लिए हमेशा के लिए साफ हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। तो चलिए मित्रों, शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। टाइप्स ऑफ सप्लाई, जैसे कि मैंने अब आपको बताया GST में चार प्रकार के सप्लाई होते हैं। एक है Nil Rated. चार प्रकार के सप्लाई मतलब जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं वो है चार प्रकार के सप्लाई। एक है Nil Rated supply, दूसरा है Exempt supply, तीसरा है Zero Rated supply और चौथा है Non GST supply. अब ये non GST supply actually it is not part of GST, but we are discussing it this today because it is inter related. अब ये चारों का मतलब क्या है हम आज जानेंगे। चलिए, first of all what is nil rated supply. Nil का मतलब क्या होता है आप सभी को मालूम है। Nil means zero. So nil rated supply, what does it mean? Applicable tax rate is zero. Please remember it is a taxable supply. Please remember it is a part of GST supply, it is a taxable supply, but rate of tax is zero. It is decided by law, it is decided by rules that rate of tax for this particular product, type of product will be zero. तो यहाँ पे टैक्स लगता है, याद रखिए आप, यहाँ पे टैक्स लग रहा है, कितना लग रहा है? जीरो लग रहा है। यहाँ पे आपको आईटीसी मिलेगा नहीं, अगर ये प्रोडक्ट आप बेच रहे होंगे तो इसके अगेंस्ट आप आईटीसी नहीं ले सकते हैं, आईटीसी यहाँ पे क्लेम नहीं हो सकता है। ये एग्जाम्पल इसके मैं देता हूँ, जैसे ग्रेन्स है, फूड ग्रेन्स या फिर सॉल्ट, इसके ऊपर टैक्स लगता है, याद रखिए कितना लगता है? जीरो। जीरो लगता है मतलब अमाउंट जीरो रहेगा, लेकिन टैक्स चार्ज होगा। Nil Rated जितने भी प्रोडक्ट्स है, Nil Rated supply के केस में टैक्स लगेगा और ये जीरो परसेंट से लगेगा। दूसरा पॉइंट, exempted supply. अब exempted supply मतलब क्या? No GST is applicable. GST वालों ने ही इसमें कहा है कि इसके ऊपर GST नहीं लगेगा। So please remember there is a slight difference between nil rated and exempt. Exempt के केस में टैक्स नहीं लगता है और Nil Rated के केस में टैक्स लगता है लेकिन जीरो लगता है।
आईटीसी यहाँ पे भी अलाउड नहीं होगा, इसके ऊपर आपको टैक्स कोई नहीं लगेगा क्योंकि इसके ऊपर टैक्स का कैलकुलेशन ही नहीं होने वाला है। जीरो रेट, nil rated के केस में टैक्स का कैलकुलेशन होगा और कैलकुलेशन होने के बाद टैक्स जीरो आएगा। यहाँ पे it is not taxable at all. और इसकी अगर मैं एग्जांपल दूं तो इसमें है ब्रेड, फ्रूट्स, मिल्क, कर्ड, ये जितने भी प्रोडक्ट है ये एग्जम्प्टेड है, मतलब इसके ऊपर टैक्स लगता नहीं है। अब nil Rated और exempted इसमें अंतर क्या है, एक छोटा सा अंतर मैं आपको बताता हूं कि nil Rated के ऊपर टैक्स लगता है जीरो परसेंट और exempted के ऊपर टैक्स नहीं लगता, इट इज Exempt. तो दोनों में अंतर क्या है? अगर exempted को टैक्स आपको लगाना है, समझो आज के तारीख में मान के चलते, मान के क्या है वैसे ब्रेड या मिल्क या फ्रूट ये जो है इसके ऊपर टैक्स नहीं लगता, इट इज Exempt. और गवर्नमेंट ने कल सोचा कि इसके ऊपर मुझे अठारह परसेंट का GST लगाना है, तो इसका प्रोसेस जो है वो आसान नहीं होता है, लंबा प्रोसेस होता है। लेकिन अगर इसके पहले के प्रोडक्ट हमने देखे जैसे ग्रेन्स है, सॉल्ट है, ये ग्रेन्स या सॉल्ट, इसका रेट आज की तारीख में जीरो परसेंट है। लोगों को ऐसा लगता है कि इसके ऊपर टैक्स नहीं लगता है, लेकिन याद रखिए इसके ऊपर टैक्स लगता है। और गवर्नमेंट ने कल सोचा कि नमक के ऊपर, जिस नमक के खिलाफ गांधी जी ने सत्याग्रह किया था, नमक के ऊपर अंग्रेजों ने टैक्स लगाया था तो गांधी जी ने सत्याग्रह किया था, तो उस नमक के ऊपर इस गवर्नमेंट ने ऐसा सोचा कि हम अठारह परसेंट GST लगाएंगे। तो इनके लिए बहुत आसान काम है, रेवेन्यू सेक्रेटरी सिर्फ एक नोटिफिकेशन इशू करेगा और नोटिफिकेशन में लिखा रहेगा कि कल तक इस प्रोडक्ट का रेट था जीरो परसेंट, आज से इसका रेट हो जाएगा अठारह percent. It is a very easy process. तो दोनों में अंतर है, exempted के ऊपर अगर टैक्स लगाना है तो लंबा प्रोसेस है, समय बहुत लगेगा, और अगर nil Rated को अगर अठारह परसेंट से चार्ज करना है तो बहुत आसान काम है। इसके बाद में मैं आपको भूलने के पहले एक चीज़ बता दूं, हमारी एक Accounting फ्रेंड नाम की लेक्चर सीरीज होती है जिसमें मैं लाइव सेशंस कंडक्ट करता हूँ। अकाउंटेंट्स के लिए, Business Owners के लिए, स्टूडेंट्स के लिए सारे लेक्चर्स होते हैं। आप इन लेक्चर के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिंक यहाँ पे स्क्रीन पे भी दिखाया, ये डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दिया है। ये डिस्क्रिप्शन में आप जो लिंक है वहाँ पे आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको एक फॉर्म मिलेगा, वो फॉर्म आप भरिए, रजिस्टर कीजिए। इसके बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे इन सारे लेक्चर्स को अटेंड करने के लिए। तो अभी तक हमारे साठ सेशंस हो चुके हैं। हर हफ्ते हम एक नया टॉपिक लेते हैं, पैंतालीस मिनट का एक सेशन होता है, ये लाइव सेशन होता है। आप मुझसे जुड़ सकते हैं और सारे आप अपने मुझे सवाल लाइव पूछ सकते हैं relating to that particular topic. तो मित्रों, आप ज़रूर इस लेक्चर सीरीज के लिए रजिस्टर करें। It is a free of cost lecture series.
तो अगला पॉइंट हम लेते हैं zero rated. What is zero rated? Zero और नील, इसमें भी अंतर है, याद रखिए। Zero Rated सेल्स मतलब it is overseas sales, it is sales to SEZ. SEZ मतलब स्पेशल इकोनॉमिक जोन। तो अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति को माल बेच रहे हैं जिसका रजिस्ट्रेशन एसईजेड यूनिट में है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन यूनिट में है, तो ये सेल होगा आपका Zero Rated. अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, देश के बाहर माल बेच रहे हैं, तो इसको भी हम कहेंगे zero rated sales. Sales to SEZ developer, जो एसईजेड डेवलप करने वाला व्यक्ति है, किसी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिलता है कि एसईजेड को डेवलप करना है, तो ये एसईजेड डेवलपर को अगर आप सेल्स करते हैं तो वो भी Zero Rated रहेगा, यहाँ पे भी टैक्स चार्ज नहीं होगा। It is a taxable sales, please remember, लेकिन Zero Rated है ये। तो nil Rated और Zero Rated, इसमें भी फिर से अंतर है। Nil Rated मतलब जिसका टैक्स रेट जीरो है, किसी को भी आप बेचो टैक्स रेट जीरो रहेगा। Zero Rated मतलब ये स्पेसिफिक है, या तो एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उसे हम Zero Rated कहेंगे, या तो एसईजेड यूनिट को आप सेल कर रहे हैं तो उसे हम Zero Rated कहेंगे, या फिर एसईजेड डेवलपर को आप सेल कर रहे हैं तो उसे हम Zero Rated कहेंगे। और यहाँ पे जीरो परसेंट GST चार्ज होगा, मतलब GST जरूर चार्ज होगा। आपका प्रोडक्ट भले टैक्सेबल है अठारह परसेंट से, अगर आप किसी और को माल बेच रहे हैं तो अठारह परसेंट से चार्ज करेंगे, लेकिन अगर आप एसईजेड यूनिट में बेच रहे हैं तो जीरो परसेंट टैक्स चार्ज होगा। ITC can be claimed here, तो यहाँ पे थोड़ा सा अंतर है, बाकी जगह आईटीसी नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट जरूर मिल सकता है। अब हमारा आखिरी पॉइंट बचा है इस पर्टिकुलर आज के लेक्चर का, वो है Non GST supply. हमने अभी तक Nil Rated देखा, उसके बाद exempted supply, उसके बाद Zero Rated supply, और आज का हमारा चौथा पॉइंट है Non GST supply. ये क्या होता है? Supply not under the scope of GST, ऐसा सप्लाई जो कि GST के टोटली बाहर है, GST से जिसका कोई संबंध ही नहीं है, एक परसेंट भी संबंध नहीं है, ऐसा सप्लाई। तो यहाँ पे टैक्सेबल या Exempt का भी मुद्दा नहीं है, मतलब टैक्स लगेगा कितना लगेगा ये सवाल पूछने की भी जरूरत नहीं है। ये सारी की सारी चीजें GST से टोटली बाहर है। GST not applicable at all, क्योंकि ये GST कायदे के अंडर आती ही नहीं है, ये कायदे के बाहर है, GST लॉ के बाहर ये सारी चीजें हैं। Petrol, alcohol for human consumption, ये दो प्रोडक्ट ऐसे हैं, एक इलेक्ट्रिसिटी भी है, तो ये तीन चीजें ऐसे हैं जिसके ऊपर GST चार्ज नहीं होता है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जितने भी है उसके ऊपर GST चार्ज नहीं होता है। Alcohol for human consumption only याद रखिए, तो ये GST के टोटली बाहर है। तो ऐसा अगर आप सप्लाई कर रहे हैं तो इसके ऊपर GST लगने का कोई कारण ही नहीं है।
अब मैं आपको एक और पॉइंट बताता हूं यहाँ पे। वो पॉइंट क्या है? वो पॉइंट ये है कि अगर आप पेट्रोल बेच रहे हैं, पेट्रोल के डीलर है, आपका पेट्रोल पंप है, सिर्फ पेट्रोल बेच रहे हैं, बाकी कुछ नहीं बेच रहे आप, तो आपको GST रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी है क्या? आपको GST रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आप ऐसा प्रोडक्ट बेच रहे हैं जिसको GST लगता ही नहीं, जो GST के पूरी तरह से बाहर है। अब हम बात करते हैं किसी अनाज के व्यापारी की। अनाज का व्यापारी है जो अनाज बेच रहा है, तो उसे GST का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा क्या? यस, उसे GST का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसे GST का रिटर्न भी फाइल करना पड़ेगा। वो सारे के सारे नील के रिटर्न फाइल करेगा। नील मतलब टैक्स कुछ भी नहीं भरेगा, लेकिन सेल जरूर दिखाएगा अपना कि मैंने इतना माल बेचा है। और ये सब्जेक्ट टू मैं बात कर रहा हूँ, subject to GST exemption limit, जो एग्जम्पशन की लिमिट है उसके ऊपर अगर टर्नओवर जाता है तो ही। आपका टर्नओवर मान के चलिए 10 करोड़ रुपए है और आप पेट्रोल बेच रहे हैं तो आपको GST रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। और आपका टर्नओवर 2 करोड़ रुपए है और आप अनाज बेच रहे हैं तो दोनों केस में, पेट्रोल के केस में और अनाज के केस में GST भरने की जरूरत नहीं है, लेकिन अनाज के केस में आपको रजिस्ट्रेशन जरूर करना पड़ेगा, रिटर्न जरूर भरने पड़ेंगे। So this is the difference. मुझे आशा है मित्रों कि ये चारों के चारों पॉइंट आपको आज समझ में आ गए होंगे और आप इसके बाद, इसके बाद आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। What is nil rated, what is exempted, what is non GST and what is zero rated. Thank you very much for watching this session. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो आप औरों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए। आप कमेंट सेक्शन में मुझसे आपके विचार मुझ तक पहुंचा सकते हैं। Thank you very much, have a nice day and all the best.